नमस्कार दोस्तों, आज हम सीखेंगे filter function कैसे लगाया जाता है। एक सिंपल filter function को यूज़ करके हम पूरा डाटा शीट को सर्च करेंगे और उसमें जो भी फिल्टर डेटा आएगा वो हम यहाँ पे डिस्प्ले करेंगे मेरे राइट साइड में। तो जब आप यहाँ पे देख रहे हो excel शीट में, यहाँ पे कोई भी ग्रिड लाइन दिख नहीं रही है, तो इस ऐसे excel को करने के लिए आपको जाना पड़ेगा व्यू में और यहाँ पे जो ग्रिड लाइन है इसको आपको ऑफ करना पड़ेगा। तो अब आते हैं हम फिल्टर फार्मूला के ऊपर। तो ये एक डाटा शीट है, यहाँ पे मैंने सर्च बटन बनाया हुआ है, यहाँ पे मैं टाइप करूँगा कोई भी नाम और उसका जो है रिजल्ट है यहाँ पे डिस्प्ले करूँगा। तो मैं जो filter function है यहाँ पे लगाऊंगा। तो filter function स्टार्ट करते हैं, इक्वल फिल्टर। ये बोल रहा है कि एरे सेलेक्ट करो कि एरे कौन सी है, तो एरे हमारी ये वाली है, तो एरे को कर लेते हैं फिक्स, कॉमा। फिर ये बोल रहा है कि इंक्लूड किसको करना है, हमने इंक्लूड करना है ये वाले को। इसमें पूरा सर्च करेंगे, सिटी सर्च करेंगे, ये किसके इक्वल होगी जो हम यहाँ पे टाइप करेंगे। जहाँ तक आपको बात समझ लग गई। अभी कॉमा यहाँ पे लिख देते हैं, अगर एम्प्टी हो तो क्या आए, एन ए। तो फंक्शन को करते हैं क्लोज और करते हैं एंटर। तो देखिए पहले तो आपको यहाँ डिस्प्ले हो गया, मतलब क्वेश्चन मार्क आ गया कि आपका इनवैलिड फंक्शन है, कोई हमने नाम टाइप नहीं करा हुआ। तो अभी मैं यहाँ टाइप करता हूँ दिल्ली, तो देखिए दिल्ली पूरे का पूरा जो है रो पूरी की पूरी यहाँ पे टाइप हो गई है। जैसे ही आप यहाँ पे कुछ और चेंज करोगे, इम्फाल लिख लेते हैं, यहाँ पे पूरे का पूरा डाटा चेंज हो गया। इससे भी इजी करने के लिए हम क्या करते हैं, हम यहाँ पे लिस्ट लगा देते हैं। लिस्ट लगाने का तरीका मैंने पहले ही बताया था। आप जाओगे डाटा में, डाटा वैलिडेशन में, यहाँ पे एनी वैल्यू में सेलेक्ट करोगे लिस्ट, और यहाँ पे सोर्स में क्या करोगे, जहाँ से अपनी लिस्ट उठानी है वहाँ पे पूरे के पूरा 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 कॉलम सेलेक्ट करोगे और यहाँ पे आप ओके कर दोगे। अब एक छोटा सा जो है ड्रॉप डाउन बटन आपको दिखना स्टार्ट हो जाएगा। अब जहाँ से ईजिली आप सेलेक्ट कर सकते हो, हैदराबाद सेलेक्ट कर दो ये आ गया, जयपुर सेलेक्ट करा तो पूरा आपको पूरा डाटा यहाँ पे आ गया। तो देखो कितना आसान है filter function को लगाना। So hope now you understand कैसे filter function लगाया जाता है excel में। Thank you, thank you very much.